हेलो स्टूडेंट्स, आज हम थर्ड चैप्टर करते हैं, मोशन ऑफ द अर्थ, पृथ्वी की गतियाँ, हिंदी में इसे ये बोलते हैं। बड़ा इंटरेस्टिंग चैप्टर है। अगर आपके हाथ में बॉल है, रख सकते हो तो आप रख सकते हो, क्योंकि हम बॉल से बड़ा अच्छे ढंग से इसे समझ सकते हैं। आपको ये तो पता ही है कि भाई जो सूर्य है वो नहीं घूमता, पृथ्वी घूमती है। और घूमता हुआ हमें कौन दिखाई देता है? सूर्य। क्यों? अगर चलती हुई ट्रेन में आप जा रहे हो तो आप देखो कि पौधे दौड़ रहे हैं, लगता है ना कि पौधे भाग रहे हैं, लेकिन पौधे नहीं भाग रहे, पौधे तो स्थिर हैं, ट्रेन भाग रही है, इसलिए वो पौधे चलते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो पृथ्वी क्या करती है भाई? पृथ्वी घूमती है सूर्य के चारों ओर। हम्म? एक तो सूर्य चारों ओर घूमती है। अगर आप बॉल फेंको, बॉल फेंक के देखना, तो बॉल क्या करेगी? आपने यहाँ से बॉल फेंकनी शुरू की तो बॉल ऐसे फेंकेगी, ऐसे ऐसे चलेगी, हैं, और ये दूरी तय करेगी। ये यहाँ थी, इस पॉइंट से चली और इस पॉइंट तक इसने दूरी तय करी। इसके साथ ये इस किनारे से चली और इसने चक्कर खाया और दोबारा से इसमें इसने यहाँ आ गई। देखो यहाँ यहाँ घूमी, फिर घूमते घूमते इस तरफ ये जो चीज़ थी ये यहाँ आ गई, यहाँ आ गई, यहाँ आ गई, यहाँ आ गई और फिर फिर दोबारा यहाँ आ गई। मतलब क्या है, पृथ्वी दो तरीके से घूमती है। एक तो अपनी ही धुरी पर घूमती है। कैसे? जैसे यहाँ से ये घूम रही है पृथ्वी, ठीक है, ये इसके एक्सिस है, तो ये ऐसे भी तो घूम रही है ना ऐसे। अब ये इसका पासा यहाँ था, फिर ये अपने ही धुरी पर घूमती हुई क्या है, यहाँ गई, यहाँ गई, यहाँ गई और ये पासा इधर आ गया। अब एक चक्कर पूरा कर लिया इसने, फिर दोबारा से घूमने लगी, अपने आप ही घूम रही है ना, अपने आप ऐसे घूम रही है, और एक ऐसे भी घूम रही है। मतलब दो तरह से चक्कर लगा रही है, एक तो घूमते घूमते चक्कर काट रही है और एक खुद ही घूम रही है। अब बॉल को फेंकोगे तो आप दोनों पता चल जाएगा आपको। तो इससे जो ये अपनी धुरी पर घूमती है और घूमते घूमते एक पासा इधर और एक पासा इधर था, तो दोबारा से आए तो एक पासा इधर एक पासा इधर हो गया, और इस तरह से ये घूमती रही घूमती रही, यहाँ पहुँच गई, यहाँ पहुँच गई। तो इस तरह से क्या है, ये एक चक्कर इसने पूरा कर लिया। जो ये एक चक्कर पूरा करती है घूमते घूमते, इसे कहते हैं रोटेट।
और जब ये एक पूरा बड़ा सर्कल पूरा करती है, इसे कहते हैं रेवोल्यूशन। दोबारा से फिर समझ लो, अगर नहीं समझ में आया तो कमेंट में लिख देना कि समझ में नहीं आया। ये आपका सूर्य महाराज है। हाँ जी बच्चों, और इस पृथ्वी पर, इस उस पे ऑर्बिट में वो घूम रही है। ये कोई, मैं जो ये लाइन लगा रही हूँ, ये कोई भूमंडल में लाइन नहीं है, ये वैसे ही है। यहाँ जो पृथ्वी घूम रही है, यहाँ से चली आज ये पृथ्वी, ठीक है। और जो इसका ये पासा था, चलो हम क्या कर देते हैं, एक पासा इसका सूर्य के सामने कर देते हैं, सॉरी, ठीक है। यहाँ से सूर्य चला, ये सूर्य की तरफ़ मुंह करके चली, ये प्रकाश में है आज ये ये हिस्सा इसका क्या है, डार्क में है, ओके। तो अगली बार जब ये यहाँ पहुंची तो इसका जो डार्क ये हिस्सा था डार्क वाला, ये इधर आ गया, ठीक है। और अगली बार फिर आई, अपने आप घूम रही है ना, तो ये ये हिस्सा डार्क में आ गया और ये बिना डार्क रह गया। तो इस तरह क्या करती है, एक चक्कर लगाती है। एक ये चक्कर पूरा किया इसने 24 घंटे में, कितने में, 24 घंटे में। दूसरा चक्कर भी 24 घंटे में। तो आप 24 घंटे के क्या बनते हैं, हमारे यहाँ दिन रात बनते हैं। जो ये सूर्य के सामने है, यहाँ तो दिन है, डे है, और जो ये भाग आया, ये यहाँ क्या आई, नाइट आई। इस गति को जब ये एक चक्कर अपना ही पूरा करती है, इसने एक चक्कर अपना पूरा किया, अभी सूर्य का नहीं किया। सूर्य का तो क्या करेगी, यहाँ पहुंचेगी, यहाँ पहुंचेगी, यहाँ पहुंचेगी, फिर यहाँ पहुंचेगी, फिर यहाँ पहुंचेगी, फिर यहाँ आएगी दोबारा इसके सामने, है। तब ये टाइम लेती है, एक तीन सौ पैंसठ दिन में एक राउंड पूरा करती है। और तीन सौ पैंसठ दिन का अगर आपको याद हो तो वो क्या बनता है, एक ईयर बनता है, साल बनता है भाई। होगी ना दो गतियां, एक से क्या बनते हैं, दिन रात बनते हैं, और एक से क्या बनते हैं, साल बनते हैं। जिससे दिन रात बनते हैं, जैसे मान लो यहाँ इससे देखो, आज ये हिस्सा सूर्य के सामने है, यहाँ दिन है, लेकिन यहाँ रात है।
ठीक है, यहाँ नाइट है। जो देश में अभी दिन निकला हुआ है, जो मैंने पहले चैप्टर में ना सेकंड चैप्टर में करवाया था कि देशांतर पे दिन होता है, रात होती है, टाइम चार डिग्री होता है। तो क्या है, यहाँ तो क्या बजे होंगे? रात का एक बजे दिन का एक बजा होगा, लेकिन इसी पॉइंट पर रात का एक बजा भी होगा, यहाँ नाइट है N I G H T okay. लेकिन अगली बार क्या होगा, अगली बार ये हिस्सा पलट जाएगा और जो हिस्सा अब हमें नाइट में दिख रहा है वो 24 घंटे में 12 घंटे में यहाँ दिन निकलाएगा, यहाँ रात हो जाएगी। तो इसका मतलब पृथ्वी घूम रही है और एक रोटेट कर रही है, उसी गति को हम रोटेट गति बोलते हैं, इसकी रोटेट, ये रोटेशन, ये रोटेशन, इससे क्या बनते हैं, इस गति से दिन रात बनते हैं। लेकिन जब ये घूमते घूमते पृथ्वी सूर्य का एक चक्कर पूरा कर लेती है, सूर्य के चारों ओर ये पूरा एक चक्कर यहाँ से शुरू करती है और फिर दोबारा यहीं आ जाती है, घूमे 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 घूमे, तो तीन सौ पैंसठ दिन हो गए ऐसे घूमते और अंत में यहीं आ गई, तो वो रेवोल्यूशन गति होती है और उससे क्या बनती है आपका साल बनती है, ऋतुएँ बनती हैं। ऋतुएँ तो पृथ्वी पर जो प्रकाश का प्रकाश का डिवीजन होता है ना, क्योंकि हम सूर्य से धूप प्राप्त करते हैं, तो जो सूर्य के सामने हिस्सा होगा, मान लो देखो कैसे बनते हैं, ये पृथ्वी का हिस्सा आज क्या है, सूर्य के सामने ये है, सूर्य की जो किरणें हैं यहाँ सीधी पड़ रही हैं। मान लो ये नॉर्थ है, ओ सॉरी ईस्ट है और ये वेस्ट है, तो ईस्ट में हैं हम ना, तो जून में हम क्या होते हैं, पृथ्वी के सामने होते हैं। और जैसे जैसे ये यहाँ तक क्षेत्र चले जाएँगे, ये हिस्सा क्या आ जाएगा, यहाँ दिसंबर जनवरी के दिन आ जाएँगे। और जब ये घूमेंगे तो हमारे यहाँ हम उधर चले जाएँगे, हमारे यहाँ दिसंबर हो जाएगी और इनके यहाँ जून हो जाएगी, ठीक है ना। तो इस तरह से क्या है, जैसे ही पृथ्वी बदल, पृथ्वी जो सूर्य के सामने से इसकी स्थिति बदलती है, मौसम भी बदलते हैं। कई बार ऐसा होता है कि एक दिन ऐसा आता है कि दिन और रात बराबर हो जाते हैं, हैं? बारह घंटे के दिन हो जाते हैं, बारह घंटे के रात हो जाती है। जब दोनों चीज बराबर होती है तो उसे यूनिक्स कहते हैं, यूनिक्स।
हैं? लेकिन कई बार ऐसा होता है कि दिन बहुत बड़ा होता है, जैसे 25 जून को होता है, और रात बहुत छोटी होती है। मतलब सूर्य जो है जल्दी निकलता है, उस दिन पाँच बजे ही निकल जाता है, और देर तक मान लो साढ़े सात तक छिपा, तो दिन तो बहुत बड़ा हो गया ना, बारह, साढ़े चौदह घंटे का हो गया, रात छोटी हो गई। इसको क्या कहते हैं? इसको सोलिस्टिक कहते हैं, जो हम आगे पढ़ेंगे। मेरे ख्याल से सिंपल सी बातें हैं, समझ में आ गया होगा, हाँ, दोबारा सुन लेना। तो हम शुरू करते हैं चैप्टर को। As you know that the earth had two type motion, दो तरह की गति करती है पृथ्वी, एक रोटेशन करती है और एक रेवोल्यूशन करती है। अपनी ही धुरी पर घूमती है तो रोटेट होती है, और सूर्य के चाम सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है, सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है तो क्या होता है? रेवोल्यूशन होती है। Rotation is the movement of the earth on its axis. Rotation का मतलब है अपनी ही धुरी पर चक्कर काटना, और अपनी धुरी का एक चक्कर पूरा उसका 24 घंटे का होता है, क्योंकि बहुत बड़ी है ना पृथ्वी, बॉल की तरह ये नहीं है एक सेकंड में घूम जाएगी वो। The movement of the earth around the sun, लेकिन जो सन के चारों ओर घूमती है तो उसे क्या कहते हैं? उसे रेवोल्यूशन कहते हैं। हिंदी में एक को परिक्रमण गति कहते हैं, एक को परिभ्रमण गति कहते हैं। जो रोटेशन होती है वो परिक्रमण होती है, और जो रेवोल्यूशन होती है वो परिभ्रमण होती है। ओके, उसके बाद आगे चलते हैं। The axis of the earth, axis मैंने ये ऐसे झुकी हुई है ना, ऐसे तार तो नहीं निकला हुआ, लेकिन ऐसे झुकी हुई है वो सूर्य के चारों ओर साढ़े छियासठ और तेईस डिग्री पे। The axis of the earth which is an imaginary line makes an angle of साढ़े छियासठ डिग्री। ठीक है, इधर साढ़े छियासठ डिग्री है और यहाँ साढ़े तेईस degree. Be the orbital plane, orbital plane का मतलब होता है जिसके चारों ओर ये धुरी है। The plane formed by the orbit is known as the orbital plane. और जो ऑर्बिट के द्वारा बनाया जाता है जो क्षेत्र, उसके उसे क्या कहते हैं? ऑर्बिटल प्लेन बोला जाता है। The earth receive light from the sun, मैंने बता दिया कि सन से ही वो लाइट प्राप्त करती है, यहाँ सन होता है और ये पृथ्वी इसके चारों ओर घूमती है। Due to the spherical shape of the earth, earth गोल नहीं है, अर्थ अंडाकार है, स्फेरिकल है। Shape of the earth only half of its gets light from the sun at the time, और एक टाइम में इसका आधा हिस्सा ही लाइट प्राप्त करता है, ये हिस्सा डार्क में रहता है, यह नाइट होती है। उसके बाद जो है Only light from the sun at a time, the portion of facing the sun, जो सन के सामने होता है वहाँ डे होता है, और while the other half of from the sun experience night, और जो दूसरा हिस्सा होता है वहाँ क्या होती है, नाइट होती है। ठीक है, वहाँ पर अगर आप ये समझ लो कि ये नहीं चलती भाई, नहीं घूमती, तो एक ही जगह पे दिन रहता और एक जगह हमेशा डार्क में डूबा रहता, तो पृथ्वी पर जीवन संभव ना होता। नेचर ने सब कुछ सोच समझ के दिया है कि हमें कैसे पृथ्वी को घुमाना है और कैसे वहाँ जीवन संभव हो सकता है। The circle that divide the day from night on the globe is called circus of illumination. जो सर्कल, जो गोला पृथ्वी, जो पृथ्वी को दो भागों में बांटता है, एक गर्म और एक, सॉरी, एक डे और एक नाइट, इस सर्कल को हम क्या कहते हैं, illumination. This circle does not coincide with the axis as you see in the figure. The earth take about 24 hours to complete one rotation around the axis. और इस तरह से जब ये घूमती है और घूमते घूमते फिर यहीं आ जाती है, तो ये 24 घंटे ले, करती है, लेती है रोटेशन घूमते घूमते अपने ही धुरी पे। The period of rotation is known as the earth day. इसे पृथ्वी का दिन कहा जाता है। This is the daily motion of the पृथ्वी और अर्थ, और ये अर्थ का डेली का मोशन, मोशन है, मतलब हर रोज पृथ्वी ऐसे ही घूमती है और इससे इसका एक दिन बनता है। ठीक है, यहाँ सूर्य के सामने है भाई, यहाँ दिन निकल आया और इधर रात हो गई। फिर घूमते घूमते 12 घंटे में ये पोर्शन इधर चला जाएगा, यहाँ फिर क्या हो जाएगी, इस तरफ रात हो जाएगी और इस तरफ क्या हो जाएगा, दिन निकल आएगा। समझ में तो आ गया ना, बहुत ही आसान है। घूमते घूमते जब सूर्य के सामने आ जाती है तो यहाँ दिन निकला लाता है और फिर इनकी बारी आती है, भाई ये इधर आ जाते और हम उधर चले जाते हैं। उसके बाद what would happen if the earth did not rotate, अगर ये नहीं घूमती तो क्या होता, तो क्या होता, सारा दिन एक दिन दिन बना रहता और एक तरफ रात बनी रहती। दिन वाले बेचारे काम कर कर के थक जाते और रात वाले सो सो कर थक जाते। भाई फिर सोते ही और ना हम और ना थकते, क्योंकि जीवन ही नहीं होता। The earth facing sun experience day this thus bringing continue warmth to the region, और वो इतनी गर्मी हो जाती द और अदर में इतना डार्कनेस होता कि वहाँ कोल्ड होती, फ्रीज करने वाली life would not have been possible in extreme condition, और इस तरह से इस तरह की स्थितियों में जीवन संभव हो ही नहीं सकता।
आपने the ancient Indian astronomer Aryabhata के बारे में सुना, जिसके नाम पर हमने सैटेलाइट भी छोड़ा था सबसे पहले। Had stated that the earth is round and rotate on its axis. देखो भाई, यूरोपियन को, अंग्रेज़ों को मानते हैं ना, ये बहुत ज़्यादा साइंस में डेवलप है। इन्हें पंद्रहवीं शताब्दी में पता चला था कि पृथ्वी घूमती है ना कि सूर्य। और जबकि भारत में आर्यभट्ट जो तीसरी चौथी शताब्दी में हुए थे, उन्होंने इसमें ही बता दिया था तीसरी चौथी शताब्दी में, मतलब उनसे 1100-1200 साल पहले ही कि पृथ्वी घूमती है जी, सूर्य तो स्थिर है और अपनी धुरी पर घूमती है। ये देखो भाई, ये कैसे बनती हैं आपके सीजन। आपने दो सीजन देखे होंगे, चार सीजन हैं। एक तो होता है विंटर, बारह महीने होते हैं ना साल में, चलो बारह महीनों को हम डिवाइड कर देते हैं, बारह महीनों को हम चार ऋतुओं में बांट देते हैं। तो चार ऋतुओं में बांटे तो एक ऋतु पर कितने महीने आए? तीन। चार ऋतुओं हो गए, तीन चौके बारह। ओके, विंटर के जो तीन महीने हैं वह नवंबर, ओ सॉरी, नवंबर, दिसंबर और जनवरी। उसके बाद आता है विंटर स्प्रिंग। अंग्रेज बड़ा अच्छा मानते हैं स्प्रिंग को, क्यों? क्योंकि वहाँ टेम्परेट जोन में है वो, स्प्रिंग आती है तो गर्मी लेकर आती है। फरवरी, मार्च, फेब, मार्च और अप्रैल, ये होता है स्प्रिंग सीजन। उसके बाद आती है, उसके बाद आती है ऑटम, पतझड़, और सॉरी समर आती है फिर गर्मी। और गर्मी में क्या होता है, मई, जून, जुलाई, भारत में तो एक्सट्रीम गर्मी होती है। और उसके बाद आई ऑटम, पतझड़, स्प्रिंग को बोलते हैं बसंत। अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर दोबारा से फिर सर्दी का आ गया। तो तीन तीन महीनों में हमने बांट लिया। तो ये जो आपको चित्र दिखाई दे रहा है, ये भी पृथ्वी को आपको तीन चार भागों में ही बढ़ते दिखाई देगा। इससे ऋतुएँ बनती है, सीजन। और भारत की खेती पर सीजन का बड़ा महत्व है। हर देश की सीजन अगर खराब हो जाता है, मौसम अगर, जलवायु अगर बिगड़ जाती है तो आपके पेड़ पौधे भी पैदा नहीं होते। The second motion of the earth round the sun is orbit is called revolution. दूसरी जो सूर्य के चारों चक्र काटती है उसको रेवोल्यूशन कहते हैं। It takes 365 and one fourth day. One fourth में कितना का मतलब 24 घंटे का एक दिन है तो इसका वन फोर्थ कितना हुआ? छः घंटे।
छः घंटे हर रोज बच जाते हैं जो तीन सौ पैंसठ दिन में नहीं लगते। इसको हम फिर अंत में एक साल में जोड़ देते हैं सारे छः घंटों को। एक दिन बन जाता है पूरा, उसे लीप ईयर कहते हैं। जब आपकी जो फरवरी होती है उनतीस दिन की होती है ना तो वो लीप ईयर होती है। तीन सौ छियासठ दिन हो जाते हैं उस साल में, हर चार साल के बाद ये होती है। इट टेक्स साढ़े तीन सौ पैंसठ day one year to resolve revolve round the sun sun के चारों ओर चक्कर लगाने में। We consider a year as consisting of 360 days only and ignore six hour for the sake of the convenience. और हम छः घंटे को इग्नोर नहीं करेंगे, इसमें तो कह रखा है, लेकिन हम लीप ईयर में जोड़ेंगे इसको, तीन सौ छियासठ दिन हो जाएँगे। अब हम देखते हैं कि सीजन कैसे बनते हैं। देखो भाई, ये सूर्य है और इसकी किरणें जा रही हैं यहाँ। आज हमारी पृथ्वी इधर है और पृथ्वी इधर है तो ये पृथ्वी का जो हिस्सा है ये ये सूर्य के सामने है, जो पीछे वाला हिस्सा सूर्य के सामने नहीं है। तो यहाँ ओटम चल रही है अब, यहाँ क्या होगी, यहाँ स्प्रिंग होगी, एक दूसरे के अपोजिट होगी, पीछे आगे ओटम है। और ओटम का मतलब 21 मार्च है और 21 मार्च को दिन और रात बराबर हैं। जैसे देखोगे ना मार्च में ऐसे दिन हो जाते हैं, ना सर्दी होती है ना गर्मी होती है, और जो सूर्य है वो ठीक समय पे छिपता है, ठीक समय पे उदय होता है। तो इसे यूनिक्स कहते हैं। यूनिक्स का मतलब होता है जहाँ दिन और रात बराबर होते हैं, ठीक है, जहाँ पर दिन रात बराबर होते हैं 21 मार्च होता है ऑटम में, और ये है आपका नॉर्थ में, ठीक है, north pole south pole, north और साउथ पोल के बीच में जो ये पृथ्वी है, ये हिस्सा यहाँ पर क्या है, यहाँ पर दिन रात बराबर है। मार्च का महीना चल रहा है, पिछली तरफ से स्प्रिंग का चल रहा है जो इसके ठीक अपोजिट है, ओके। उसके बाद ये पृथ्वी घूमती घूमती तीन महीने में यहाँ आ गई, सॉरी यहाँ आ गई, इधर घूम रही है, ईस्ट वेस्ट से ईस्ट, वेस्ट से ईस्ट घूमती है पृथ्वी, हमेशा याद रखना, वेस्ट से ईस्ट ऐसे उल्टी। तो यहाँ आ गई, यहाँ तीन महीने में पहुँची, तो फिर जो सूर्य के सामने जो हिस्सा वहाँ गर्मी है, ठीक है, ये जून का महीना है, समर है, नॉर्थ में समर चल रहा है, और जो दक्षिण है उसमें विंटर चल रहा है। 21 जून का दिन है, समर सोलिस्टिक है। समर सोलिस्टिक का मतलब ये है, समर सोलिस्टिक का मतलब है कि दिन बहुत छोटा है और रातें बहुत बड़ी हैं।
और यहाँ फिर ऑटम आ गया, वही दिन आ गया, यहाँ तो स्प्रिंग के दिन है या ऑटम के दिन है, या जो स्थिति बदल गई, यहाँ जो स्प्रिंग थी यहाँ ऑटम हो गई तीन महीने में। और यहाँ पर फिर वही इक्कीस मार्च बाईस सितंबर को क्या होगा, बाईस सितंबर को दिन और रात बराबर होंगे इस हिस्से में जो सूर्य के सामने। ओके, और फिर भाई आपकी पृथ्वी घूमते घूमते यहाँ आ गई और यहाँ विंटर सोलिस्टिक है, दो यूनिक्स हैं, दो सोलिस्टिक हैं। यूनिक्स में क्या होता है, दिन और रात बराबर होते हैं, वो दो दिन होते हैं इक्कीस मार्च को और तेईस सितंबर को। और दो दिन, एक दिन रात छोटी और एक दिन दिन बड़ा, रात छोटी होती दिन बड़ा होता है, वो इक्कीस जून को होता है। इसे आप दिन में भी देख सकते हो, क्या है सर्दियों में बहुत जल्दी दिन छिप जाता है तो वो उसी कारण। और एक बाईस दिसंबर को विंटर सोलिस्टिक होता है, इसका मतलब ये है कि रात तो बहुत बड़ी हो जाती है और दिन बहुत छोटा होता है। ये एक्सपीरियंस करो आप, देखो सारी ज्योग्राफी क्या है, एक्सपीरियंस करने की चीज़ है। होते हैं ना सर्दियों में बड़े बड़े छोटे दिन होते हैं, बड़े जल्दी दिन छिप जाता है, सूर्य छिप जाता है और जल्दी ही जो सुबह है वो बहुत लेट होती है, साढ़े सात बजे। अब गर्मी का दिन चल रहा है, पाँच बजे ही दिन निकल आता है, साढ़े पाँच बजे तो बिल्कुल दिन निकल आता है। लेकिन जब अगर आप सर्दियों में साढ़े पाँच बजे उठोगे तो आपको लगेगा आधी रात को उठ लिया मैं तो। हम्म? तो बच्चों ये करके देखना। आज के लिए इतना ही। Thank you, thank you very much.